मत्रप्रदेश के बुंदेल खंड का एक अनोखा गाउ है जहां पिछले करीब उन 40 सालों से एक भी मामला पुलिस थाने में दर्ज नहीं हुआ यहां आज भी छोटे बड़े सवी विवात गाउ में आपसी पंचायत के माध्यम से सुलजा लिये जाते हैं चुनाव के समय को छोड़ कर गाउ में कभी पुलिस नहीं जाती है जहां हम बात कर रहे हैं निवाडी जिले के प्रसिवी पूर्थ थाना चेतर के हातीवर खिरक गाउं के जहां साल 1983 से आज तक एक वी शिकायत पुलिस थाने नहीं पहुची है गाउं का विवाड गाउं में ही निप्टा लिया जाता है और इस बात की पुष्टी गाउं के लोगों के लावा संबंदित छेतर के पुलिस अधिकारी के द्वारा भी की गई है आपको बता दे 225 लोगों की आबादी वाले इस गाउं में मुख्य रूप से पाल समाज के लोग रहते हैं यहां रहने वाले लोगों का मुख्यकार ट्रशी और बक्री पालन है लोग विवादों से दूर अपने काम में जादा ध्यान देते हैं अगर कहीं कुछ हो जाए तो गाउं में पंचायत कर बड़े बुजर्गों के राय के बाद मामले को सुलजा लिया जाता है खास बात ये है कि विवाद खत्म होने के बाद भी लोगों के मन में कहीं किसी प्रकार की टीस नहीं रहती और सबी लोग पहले जैसे हस मिलकर मिलजुलकर रहते हैं गाउं म रहने वाली 100 साल की बुजर्ग मर्या प्यारी बाई पाल का कहना है उन्होंने कभी नहीं देखा कि गाउं में कोई विवाद हुआ है वहीं गाउं में रहने वाले कई जवान और मुजगों को कहना है कि उन्हें जब से होश सम्हाला है तब से आज तक गाउं में कोई विव तुक चेक कराई तो पता चला कि यहां पर साल 1983 के बाद से कोई भी अपराद दर्ज नहीं किया गया है इस अमन पसंद गाउं में एक शक्स ही कुछ आसामाजिक किस्म का था जिसके नाम पर एक दो सिफ केस दर्ज थे जो थाने में दर्ज हुए थे उसके बाद से मैं सालों से गाउं में नहीं रहता है उन्होंने कहा कि सभी को इस गाउं से सीखे नहीं चुआईए और इसी तरह हसी खुशी साथ रहना चाहिए तो फिलाल इस खबर में इतना ही इस खबर पर आपकी क्या रहे है हमें कमेंट करके जरूर बताए और जुड़े हमारे साथ और देख तर